वैल आज कि इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आप SBI में अपना सेवेंग काउट ओपिन कराएं है और आपको ATM काड नहीं मिला है या किसी अन्य तरीके से ATM काड अपलाई की गया है और दस्तिक पंदर दिन हो गया है आपको ATM काड नहीं मिला है तो उस कंडिशन में हम क्या करें कि जल से जल हमारा ATM काड मिल जाए स्टेप बाइ स्टेप एक शी को डिटेल्स में कवर करेंगे अगर वीडियो आपको ज़रा सा भी हिलफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दिजिएगा चैनल पर आप नहीं है तो चैनल को जोज़ोज़ सब्सक्राइब कर दिजिएगा तो आप उन्हें मिलते नहीं है जिसके वेज़े से आपका ATM काड डिलिवर्ड नहीं हो पाता है अब ये सवाल उठता है कि कैसे हम पता करें कि हमारे अकाउंट में कौन सा एड्रेस रजिस्टर है उसके लिए जो आपका पास्बूक होगा उसी के फर्ण पेज़ पर एड्रेस प्रिंटेड होता है और अगर आप श्योर है कि आपका एड्रेस सही है तो आपको अपने बैंक ब्रांच में पता लगा नहीं कहीं ATM काड उनके पास नहीं ना आया है क्योंकि कभी-कभी होता है कि इंडिया पोस्ट के इंपल्आई आपके घर को ज्यादा सर्च नहीं करते हैं और आपके ATM कार्ड को अपके bank branch में जमा कर देते हैं तो आप अपने ATM कार्ड को bank branch से pick up कर सकते हैं और हाँ जब आप bank branch जाएं तो अपना अधार card एंड अपना passbook साथ लेका जाएं क्यों बैंक वाले आपको verify करेंगे तभी आपको आपका ATM कार्ड देंगे और इंडिया post के office में या भी bank branch में भी आपका ATM कार्ड नहीं मिलता है तो आपको complaint register कराना पड़ेगा अपने ATM कार्ड को जल जल पाने के लिए complaint register आप चार तरीकों से कर सकते हैं सबसे पहला तरीका है customer care जो screen पर number देखने का आपको मिल ला है इस number पर आपको call लगाना है और आपको अपना एक complaint register करा देना है कि मेरा इतना दिन हो गया है मेरा ATM कार्ड नहीं मिला है और दूसरा तरीका है customer care email जो screen पर आपको email देखने को मिल ला है ये SBI का customer care email है इस पर आपको एक mail कर देना है जिसमें लिखना है कि मेरा इतना दिन हो गया है semi account open किये या फिर apply किये और मेरा ATM कार्ड नहीं मिला है और अगर आपके पास पास्वूक होगा तो उसका एक photo fix card इसमें attach कर दीजिएगा और अगर आप online account open किये है तो अपना account number and account folder name and आपका data birth इसमें लिख दीजिएगा और तीसरा तरीका है bank branch अगर आप urban area से belong करते होंगे तो आपके bank branch में अच्छी facility होगी वहां से आप एक complaint register करा सकते हैं और चौता तरीका है Twitter अगर आपके पास Twitter account है तो बहुत अच्छी बात है नहीं है तो आज ही बना लिजे आपको एक tweet कर देना है SDI के official account को tag कर दीजिएगा और उसमें लिख दीजिए कि मेरा इतना दिन हो गया है मेरा ATM कार्ड नहीं मिला है और आपको उनको message कर देना है अपने account का सारा डिटेल्स या फिर अपने bank पासबूक का पोटो किसके भी उनको message कर सकते हैं I hope कि सारे doubts आपको clear हो गया होंगे इसके बाद भी अगर आपका कोई question या फिर आपको कोई doubt है तो comment section में पूर सकते हैं मैं आपका help जरू करूँगा आप वीडियो end तक देखने के लिए आपका धन्यवाद